किसी भी राज्य में शासन, प्रशासन और न्यायालय मिलकर कानून व्यवस्था संचालित करते हैं। शासन का काम होता है कानून बनाना, योजनाओं को लाना और प्रशासन का काम होता है इसका क्रियान्वयन करना, और इनके बीच में कोई गलती होती है तो उसे सजा देने का काम करता है न्यायालय। हालांकि चौथा स्तंभ भी मीडिया को कहा जाता है, जो शासन, प्रशासन और जनता के बीच सेतु का काम करता है। और कोई भी अगर अपना कार्य ईमानदारी से नहीं करता तो उसकी सच्चाई उजागर करता है। जब इन स्तंभों से कोई भी स्तंभ दलाली पर उतर आए तो देश, प्रदेश या जिले को गर्त में जाने से कोई नहीं बच पाता। जब बिका मीडिया प्रशासन के बीच से कुछ इस तरह घटनाएं सामने आती हैं जिसमें पक्षपात दिखे तो आक्रोश फैलता है और कुछ कड़े शब्द निकलकर बाहर आते हैं। दरअसल हम बात कर रहे हैं कटनी जिले की, जहां नेता प्रतिपक्ष का एक वीडियो वायरल हो रहा है जिसमें उनके द्वारा पुलिस अधीक्षक को जमकर खरी खोटी सुनाई जा रही है। दरअसल एक पार्षद के ऊपर हुए हमले के बाद नेता प्रतिपक्ष उससे मिलने पहुंचे और पत्रकारों से चर्चा की, जहां पुलिस अधीक्षक को जमकर लताड़ लगाई है। माना कि शासन के दबाव में प्रशासन हमेशा कार्य करता रहा है, लेकिन जब प्रशासन इतना निरंकुश हो जाए कि शासन के इशारे पर ही दुम हिलाना शुरू कर दे तो इस तरह की घटनाएं सामने आती हैं। तब प्रशासन को सोचना चाहिए कि आखिर ऐसा क्यों हो रहा है, जबकि उसे जो तनख्वाह मिलती है आम जनता की गाढ़ी कमाई से मिलती है। चाटुकारिता की हदें पार होने के बाद ही इस तरह के शब्दों का प्रयोग करने के लिए कोई मजबूर होता है। हालांकि हर व्यक्ति को अपनी एक मर्यादा में रहकर सवाल जवाब करना चाहिए, लेकिन जिस तरह से नेता प्रतिपक्ष ने बयान दिया है उससे स्पष्ट हो जाता है कि पुलिस अधीक्षक के प्रति उनके अंदर कितना आक्रोश भरा है। हालांकि इन दिनों पूरे मध्य प्रदेश में इस तरह के क्रियाकलाप आम हो चुके हैं। आइए सुनते हैं कटनी पहुंचे नेता प्रतिपक्ष ने किस तरह से पुलिस अधीक्षक श्री जैन को आड़े हाथों लिया है।
लिए तैयार रहिए। इस पुलिस अधीक्षक के अत्याचारी निकम्मापन, गुंडों को संरक्षण, इसके विरोध में महात्मा गांधी द्वारा बताए गए रास्ते पर चलकर संघर्ष करें। और यहाँ के लोग जब हमें बुलाएंगे, मैं यहाँ कर इस पुलिस अधीक्षक की कटनी में ही रख के इसका शुद्धिकरण करूँगा। कितनी गुलामी करता है, वेतन आप लोगों के पूरी जनता की गाड़ी कमाई से टैक्स से पा रहा है और भारतीय जनता पार्टी के नौकरी कर रहा है, उनका गुलाम बन के काम कर रहा है।
क्या इन सब मुद्दों को लेकर विधानसभा क्वेश्चन भी उठाएंगे क्या?
और पूरी ताकत के साथ इस मुद्दे को हमारे साथी पटते रहें।
हमारे लोग अत्याचार और दबाव में उन पर झूठे मुकदमे लगते रहे तो गोविंद सिंह जी चैन से नहीं बैठ सकते, न कांग्रेस पार्टी बैठेगी। शिवराज सिंह जी से मैं कहना चाहता हूँ, इस प्रकार अयोग्य अक्षम नालायक पुलिस अधीक्षकों को रखने से प्रदेश को बर्बाद करने का कार कार मत करें, उनको संरक्षण नहीं दें।
ये ये अभी पूर्व पार्षद
इसको गोल्ड मेडल मिल गया, बता रहे इनाम मिला है पंद्रह अगस्त को। किसका? क्या रिश्वत दे के भ्रष्टाचार करके लूटा होगा उसने? यहाँ जनता की गरीबों को लूट के अगर पैसा दिया होगा तब उसको गोल्ड मेडल, उसको तो डिसमिस करना चाहिए, उसको जेल भेजने का काम करना चाहिए। गुंडों को संरक्षण देता है वो भी अपराधी है। इस अपराधी को इनाम देना, वारे शिवराज, हम आपको भी कहें चाहे कि क्या आपका अठारह साल में आप क्या
ये अभी पूर्व पार्षद जी का पूर्व पार्षद जी के ऊपर अभी ये जो हमला हुआ है।
बोल तो दिया, विधानसभा जाऊंगा, आप लोगों के बीच कहना चाहता हूँ, इस, इस बात को पूरे प्रदेश में बात पहुँचे कि इस तरह का भारतीय जनता पार्टी चुनाव के पहले दमन चक्र चला रही है। विपक्ष के नेताओं पर जो उनके भारतीय जनता पार्टी के मत भिन्नता रखते हैं उन पर क्या ये कानून कायदे केवल विपक्षियों के लिए बने हैं?